जहीं दोस्तों स्वागत आपका अपी के चैनल डीनुईस टेक हंदी में सात्यों सैना भरती से जुड़ी एक और जानकारी आपके लिए लेकर आ गए हैं यह जानकारी उत्तर प्रदेश, मद्दे प्रदेश, बेस्ट बंगाल वे गया में आगामी दिनों में होने वाली सैना भरती रेली को लेकर है और बहुत बड़ा अपडेट हो सकता है अगर हमारा अंदाजा सही निकला तो दोस्तों हुआ यू है कि सैना भरती कारिकरम को लेकर अभी दो-चार रोज पहले अलग-अलग दिनों में सेना भर्ती की ओर से जो जो जॉइन इंडिन आर्मी पोर्टल है वहाँ पर एक notification जारी किया गया जिसमें इन राज्जियों में विभिन जिलों के लिए होने वाले सेना भर्ती को रेली को लेकर जानका रिदी गई थी लेकिन अभी यह notification दो दिन पहले हटा लिया गया है तो चलिए सबसे पहले तो हम आपको नौटिफिकेशन दिखा देते हैं कहां पर क्या नौटिफिकेशन था और उसे कहां से हटाए गया है जैसे आप यहां पर क्लिक करेंगे तो देखेगा एक इस तरह से मैसी आता है यहां से इन उन एक उसको लिंक को अटा दिया और यहां से आप सीधा पर वापस जा सकते हैं यह सिर्फ इसके साथ यह नहीं हो रहा हम अब यहां पर देख लेते हैं कि यह देखेगा अगर इसकी बात करते हैं तो यह जो सारी जानका दिया लेकिन इस notification को हटा दिया गया है वहीं अगर आप यहां देखते हैं यहां जो लखनव जहां पर तेरे जिलो की UP में सेना भरती होगी उस notification को जो हम देखते हैं तो यह notification भी यहां से हटा लिया गया है इसी तरह से आप देखेंगे कि यहां इस भरती का notification जो मद्देपरदेश में होने वाली है और GDRM घूम म पोर्टल पर और वहां आप चलिए पूरी खबर आपको बताते हैं उत्तर प्रिदेश के फत्यापुर में दो फरवरी से 13 जिलों के जिवाओं के लिए होने वाली सेना भरती कारिकरम में होगा बदलाव क्या ऐसा होगा क्या जो notification हटाए गया है वह इसलिए हटाए गया है क कहीं भरती कारिकरम में कुछ बदलाव होगा देखिए सेना भरती का इंतियार कर रहे है उत्तर प्रिदेश के और रहया बांदा बाराबंगी चित्रकूट फत्यफूर गॉंडा हमीपूर कनोज कानपूर दियात कानपूर नगर लखनों महोवावे उन्नाप जिले सहीत ए करसल साल भर से सैना भरती का बेश्रबरी से इंत्यार कर रहे हैं उन्तर प्रदेश की बात करें तो फेपूर में दो फरवर्श से 10 फरवर्श तक papa होने का लेकिन अब इस पोटल से उक्त नोटिफिकेशन को हटा लिया गया है ऐसे में युवाओं की चिंता बढ़ गई है युवाओं को लग रहा है कि कहीं शैनाभर्ती कारिक्यम को आगे तो नहीं बढ़ा दिया गया है ऐसे ही कई अन्य बातें युवाओं से सुनने को मिल रही है हाला कि युवाओं का यह भी कहना है कि भरती में सामिल होने के लिए ओनलाइन आभी दन की प्रक्रिया शुरू हो गई है बहराल अभी तक सेना की ओर से इस नोटिफिकेशन को जॉइन इंडियन आर्मी पोडल पर अभी तक दुबारा अपडेट नहीं किया गया है देखिए जब आप वहां पर देख रहे हैं तो इस तरह का मैसिज आपको देखने के लिए मिल रहा है और क्या हो सकता है बढ़ती से संबंदिर चली हम आगे भी आपको बता देते हैं युवाओं की समिश्या को लेकर जब कि सैना भरती का नॉटिफिकेशन हट गया हो क्योंकि तीन दिन पूर्व जारी किये गए इस नॉटिफिकेशन में चार दिसमबर से ओनलाइन आभी दन सुरू होना बता गया है और अब दो दिन से यह नॉटिफिकेशन पोटल पर खुल नहीं रहा है तो ऐसे में कहीं ने क संपर करने की कोशिश कर रही हैं जैसे ही हमें को अपडेट मिलेगा हम आपको इससे अवगत जरूर करेंगे अब आपको सात्यों जो दो दिन पहले जो नॉटिफिकेशन जारी किया गया था हम भी दिखा देते हैं क्योंकि हमने उसको पहले ही डाउनलोड करकर रखा हुआ यह देखिए यह भरती होने वाली उसको लेकर जारी किया गया था जो अभी आप यहां पर देख रहे हैं साइट पर जब आप इसको ओपन करते हैं यह लखनों वाले तो यह आपको नहीं खुलेगा लेकिन हमने इसको यहां ओपन किया हुआ है और इसमें क्या क्या जानकारी यह वह जानकारी आपको सारी लेनी है तो आप इस खबर को हमारे पोटल पर पढ़ लीजेगा नीचे पूरी जानकारी दिये कब आपके एडमिट कार्ट जा रही होंगे क्या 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 आपको ले जाना है किस तरह से सारी बढ़ती के बारे में पूरी जानकारी आपको इस सकते हैं साथियों मैं यह इसलिए भी कह रहा हूं क्योंकि आने वाले समय में हम यूटूब पर वीडियो तो लेकर आते हैं लेकिन पूरी जानकारी आपको हिंदी में यहां इस साइट पर सबसे पहले देखने को मिलेगी तो दोस्तों आज के लिए इतना ही फिर आपसे बहु